मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। मित्रों आपने भी कहीं न कहीं जरूर सुना होगा, आज के दिन शनिवार 28 October 2023 को Chandra grahan लग रहा है। बात बिल्कुल सही है, लेकिन आजकल इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन भी हो रहा है, क्योंकि हर महीने ही यूट्यूब पे लोग वीडियो बनाते रहते हैं कि सूर्य ग्रहण इस दिन, Chandra grahan इस दिन, और वो झूठ मूठ का भारत में होता नहीं है, होता भी है तो किसी दूर के देश में होता है, जिससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। ऐसे में बहुत सारे लोग लोगों को बरगलाने का काम करते हैं। तो जरूरी है सही समय पे सही जानकारी सटीकता से दी जाए आपको, और वो भी कम समय में। तो आइए Chandra grahan 2023 जो कि 28 October शनिवार को लगने वाला है उसके बारे में जानते हैं। तो ये Chandra grahan जो है मध्य रात्रि में लगेगा, रात्रि के एक बजकर पांच मिनट पर। आपके यहाँ हो सकता है ये एक बज के एक मिनट हो या एक बज के नौ मिनट भी हो सकता है। वो निर्भर कैसे करेगा, ये मैंने जो आपको समय बताया ये राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली का बताया है। अगर आप यहाँ से पूर्व दिशा में रहते हैं तो एक दो मिनट पहले आपके यहाँ हो सकता है, यहाँ से अगर पश्चिम दिशा में रहते हैं तो एक दो मिनट बाद हो सकता है ये, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन लगभग एक बजकर पाँच मिनट से Chandra grahan आरंभ होगा। अब Chandra grahan जब भी लगता है तो Chandra grahan लगने से 9 घंटे पहले सूतक काल आरंभ हो जाता है। सूर्य ग्रहण में यही सूतक काल 12 घंटे पहले से आरंभ होता है। तो 1 बजे ही अगर पकड़ ले हम, 1 बजे से पहले पहले 9 घंटे जोड़ लीजिए तो 4 बजे शाम के बाद से ही सूतक काल आरंभ हो जाएगा। इस 4 बजे शाम के बाद जो सूतक काल लगेगा, इसमें भी जो प्रभावी सूतक काल रहेगा वो रहेगा जब आपका चंद्र उदय हो जाए उसके बाद, यानी कि सूर्यास्त के बाद वाला जो समय होता है। गर्भवती स्त्री को इसमें बाहर नहीं निकलना चाहिए। ऐसा नहीं कि लेटने में कोई मनाही नहीं है। आज सुबह एक सज्जन का मेरे पास फोन आया कि क्या गर्भवती जो स्त्री है वो घर में भी लेट नहीं सकती, तो उनका प्रश्न बहुत ही सही था। अब लोग YouTube पे अपने व्यू पाने के चक्कर में कुछ से कुछ बताते रहते हैं, तो इसमें यह भी बता दिया होगा किसी ने कि सोना भी नहीं है। मुख्य बात यह है कि जब भी Chandra grahan लग रहा हो उस समय, वो जो समय होता है उस समय में गर्भवती स्त्री को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, यानी कि चंद्रमा की सीधी रोशनी में नहीं आना चाहिए। सूतक काल में भी ये चीज अगर अवॉइड कर सकें तो और भी अच्छा है, लेकिन Chandra grahan के समय तो बिल्कुल भी नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं उस समय जो एक्टिव हो जाते हैं और उसमें फिर दिक्कत होती है। तो शाम के 4 बजे के बाद से सूतक काल आरंभ हो जाएगा। ये छोटी जानकारी थी Chandra grahan 23 October 2023 के बारे में। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।